वेल्कम तो अजयोटिव चैनल प्योपी टोर्नमेंट दोस्तों मैं आपके लिए नहीं वीडियो लेकर आऊंँ फेनिक्स होस में जो इश्यू आ रहा है लोगों के ग्रब वींडो आ जाता है उसमें मतलब मैं ट्राय कर रहा हूँ ग्रब रेस्क्यू करके उसको लेकिन मैंको वो बोट फैल शो नहीं कर रहा है मतलब उढ़न नहीं पा रहा है उसके इंदर कमांड डालने के बाद दी तो इ लेकिन यहां फेल अउन्द फैस्में अगता तो आप मैरे कम के आ हूँ अनलोगों के लिए वीडियो में निकाली होँ धिक्राय जैसे दूसरे और अश्यातर मुस्यान शों होगया या Android x86 हो गया, यह सब मेरे काम कर रहे हैं, अलंकि इन में PUBG चल नहीं रहा है, लेकिन और चल रहे हैं, तो अब यह चल रहे हैं, लेकिन फीनिक्स वस मेरे नहीं चल रहा है, जब कि मैंने टेंपरी सोलुशन निकाला उसके बार चलाया, तो फीनिक्स वस बहुत स्मूध रन कर और PUBG तो बहुत स्मूध चल रहा है, क्योंकि system specs काफी अच्छे हैं यह मेरे laptop के, तो उसके लिए उससाब से तो मतलब सही चलना चाहिए, तो फिर मैंने थोड़ा टेंपरी सोलुशन निकाला और आप लोगों के लिए script पर वीडियो बना रहा है, मैंने कम सकम एक से रेड मा सबसे दोले हम एक partition ना लेते हैं, जिसमें हम FenixOS install करेंगे, तो this PC पर right click मार के manage option में जाना है, वहां से device management option आएगा computer management का, तो उसमें आप उनको जाना है disk management में, और वहां से जाके आपको एक, जो आपका खाली drive होगा, जिसमें काफी space खाली होना चाहिए, उसमें से जाके आ आप एंटर amount लिखा है, वहां के आपको 20 GB कहना सार डालना है, अब 1 GB में 1024 MP होते हैं, तो उसके साब साब को 20 GB के साब से 20 to 1024 करना पड़ेगा, तो amount आएगा 2480, वह आपको वहां put करना है, मैं डालूंगा 40 GB के साब से कि मुझे separate partition अपना अलग बनाना है किसी Linux के लिए, त दालेगा, थोड़े दिन में partition बन गया, अब यह अनलोकेट इसको allocate करना पड़ेगा, तो वह new simple volume, इसको next करना है, फिस next करना है, फिस next करना है, यहां पर volume का नाम डाल सकते हूं, new volume में डालो, महां पर Kalinax आप डाल सकते हैं, Phoenix Souls या फिन्यू वोल्यूम भी चोड़ दी को द Blaze Wars इंस्टॉल करूंगा, क्योंकि मेरे वो रन कर रहा है, और वोट फाइल बन जाती है, तो Blaze Wars सबसे पर इंस्टॉल करते हैं, यहां पर, यह software जो है, Blaze Wars इंस्टॉल करने का installer, मैं डाल दूंगा description में, आप तो इसको download कर लिजेगा, मैरे पास एक दो software है यह वाले, एक पुर इसमें मैंने का partition बनाया, Phoenix Wars drive F के अंदर, तो उसके अंदर में इसको install करूंगा, 20GB उसकी limitation है, F के अंदर में install कर रहा हूं, और 16GB का में इसको data size दूंगा, fix ola, 16.0, yes, तो, अब मैं इसको data cut कर देता हूं, क्योंकि काफे time लेता है, यह भी, बीच में, मैं यहाँ पर friends install कर दिया था, friends दे फिन लग गया था, okay, तो यह install done हो चुका है, अब आपका install करेंगे, हम दू तरीके से install करेंगे, तो पहले files बता देता हूं, यहाँ पर drive के अंदर यह सारी file बन गई है, अब मैं, अब आपने दो type की file download करी होगी, एक तो होगी ios file और एक होगी exe file, मैं आपको सबसे पहले ios file के थुरू कैसे करना यह बता देता हूं, तो fosters में जाएंगे, यह यहाँ पर ios file है, 3.0.8 phoenix verse, उसको हम लोग accept करेंगे, जगे आप देख लीजे, output extension क्या देना इसको, और उसके बाद मैं तो यही पर दे रहा हूं, यह मैं अलड़ी इसको extract कर रखा है, तो यह इसका folder है, 3.0.8 phoenixos का, और यह सारी files extract होने के बाद, एक वो installed folder जो है, वो नहीं आएगी, वो दूसरा folder हो मैंना इसके ने डाला था तो अब इसको और phoenixos जहां पर install कर रहा है, मतलब policeos जहां install कर रहा है, तो उन दोनों को एक साथ यह से खो लीजे, अब इसमें से कुछ files आपको copy करने है, जैसे कि यह है system.sfs, ram.disk, kernel, और यह nint image, यह वाली, इसको आप यहाँ पर copy करना है, आपको कुछ नहीं करना है, और इसको बन कर देना है, Windows को, और restart करना है PC, लेकिन उससे पहले हम आपको बताता हूँ, exe file वालो के लिए, exe file अगर जिन्होंने download कर रखी इसका तो, exe file को open करे रहे, पेंडर अपना RGB का pen drive, इसमें आप select करो, और नहीं आता refresh करो, पेंडर असे insert करो, और उसको write कर दो, write करने के पाद पेंडर बूटेबल बन जाएगी, ठीके अब पेंडर बूटेबल बन जाएगी तो इस ताइप के files उसमें आ जाएगी, अब आपके पास यह सरी file है, जो phoenix source में show कर रहा है, और यह files आपको उसमें डालनी है अपने, यह था यह android was, bliss was को, यहां से वही file जो उसमें copy करी थी, same file यहां पर भी copy करनी है, और यह sfs file जो है उसको आपको delete मारना है, क्योंकि मेरे case में इसको space काफी जाता चाहिए था, तो यह sfs file में delete मारी है, वैसे आप उसको रटा दीजीगा, क्योंकि दो-दो file हो जाएगी, और इसमें sfs के जगे बनेगी system.img file, तो कोई issue नहीं है, और run करेगा बिल्कुल, यह image file थोड़ी से बढ़ी है, ऐसे से चोटी होगी, और लेकिन कोई issue हो नहीं है, अब इन दोनों में मतलब एक छोटा सा difference ही रहेगा, कि जब आप zip file से आप copy करोगे, तो आपको phoenix source के अंदर मतलब जबना है, यह windows का जो location है, उसके जो drives हो आप access नहीं कर पाऊगे, लेकिन उसमें आप access करेऊ, pen drive के तरह जब आप करोगे, यह restart हो रहा है, अब यह मैं हूँ, यह F2 दबाया है यहां पर, तो उसी open wire आपका यूगी आपका mode, और यहां से मैं boot menu खोलूँगा F8 दबाके, Android OS चूश करूँगा इसमें, अब यह आपका अग्राब menu आगया, मैं Android X86 चूँगा, गल रपका झार्ड़ напр Murray आपके, 1 अज हम एमे मैं आपका अबना, किर ऊच शुटत आपके, 5- 때문에 대한 प्ज़ी झाल Rice, इसर दो चुटत आपके, रहिते पास्टरीusedस, 2 unnecessary calm in on 갑talk that Marin VI काफी टाइम देने के बाद भी ओन हो गया इसमें लेंग्वेश इंग्लिश चुर्ट करूँगा नेक्स्ट एक्सेप्ट लैसेंस अन अग्रिमेंट यहां पर मैं कनेक्ट करूँ अपने वाइफाई से क्यों मतलब ऑपन होनागी बाद विंडो कुछ एप्रिकेशन से अप्टेट करता है मेरे वाइफाई का नाम है कनेक्ट हो गया उसको नेक्स्ट करेंगे यहां पर अपना चैनल का नाम परिंश कर देंगे और यह उपन हो गया अधिट गाइस अपका फिनिक्स वाश्चल गया है मज़से चलाओ तो यही था दोस्तों आप मतलब उम्मीद देखिए आपके चल गया होगा और थैंक्यू बेरी मच पर सपोंटिंग मी प्लीज सब्सक्राइब माच चनल कि के आप लोग लाइक कर देते हो देख लेते हो फिर चले जाते हो सब्सक्राइब कर दो यार थैंक्यू बेरी मुच यह नेक्स ताम सब्सक्राइब